सब्सक्राइब नी करती और रुकती निफ पूरा खड़ा हो जाओ पर जाके लगती ब्रेक कि अर बाइज मैं हुं मैंदरा थार की ट्रैश्ट डे रहाओं को मलब इसमें ज्यादा मज़ाता है मिलें अपनी किया से में लुटर से डान में जाथ मज़ा आता है बताता हूं इसको ड्राइब करें देखते हैं तो भाई अरून भाई तो नेक्स्ट कार में हुआ बाई कभी ले लेंगे इसमें भी पीच में एक्स्पिरेंस किया रहता है यापका सुम्स में लगी इदेखा बाई दो ठीग है भाई चाहए बाई पर जो आपको अधिस जादिक झाल जाति को बड़ी बात नहीं है मलोग कूर बगजाए गारड बागने को तो 120 भाग यह पता वह देखा चेल रही है देखा है ब्रेक चेक करते हैं ब्रेक में मज़ा नहीं है भाई ब्रेक में मज़ा नहीं है भाई ब्रेक में तो बंदा मार खा जाएगा इसकी भाई ब्रेक बिल्कुल ठड़ किलास है सिर्यस्ली भाई और एक वारी चेक करते देखो खाली रोड है इस पर भागर देखेंगे को नॉर्मल में बढ़ा रहा हूं नॉर्मल मोड में अपने आड़ी को तो देखो गाइस स्पीड देखना भाई इसकी अलब पिक अपगर ठीक है भाई अरे भाई यह कैसा भाज कर देखेंगे अप्रेक देखते हैं भाई बिल्कुल मज़ा नहीं है तो कहीं एक्सिडेंट करा देगी गाड़ी पक्का इस गाड़ी बिल्कुल एक्सिडेंट करा देगी पक्का बता रहा हूं मैं आपको इस गाड़ी में ब्रेकिंग मेहंद्रवार ब्रेकिंग तो बहुत थड़ क्लास दियुए आपने और देखो पीच में चलती गाड़ी में इसकी घड़की खुल जाते है भाई अब लगी इसकी भाई अब लगी बहुत हाड एकिड़की भी तो भाई इसको भगाए ना तो बैस्ट है यह बस हमारे लिए बनी हुई है कि स्मॉल रूट्स अपने घर से अपने फार्माउस पर चले गए या कहीं 2-3 किलोमेटर की रनी है तो वहां चले गए अपनी गाड़ी को लेक है खेतों के लिए बनी है देशी बात देशी देशी बात भाई खेतों के लिए बनी है थार वैसी जगह के लिए नहीं बनी बिल्कुल थार और स्पेस तो काफी ठीक है बाई स्पेस के लिए तो मैं इसको बोलूँगा बिल्कुल स्पेस के लिए तो वाई फाइव स्टार तो पिकप तो ठीक है भाई 105 यह देखो भाई बाद जो ब्रेक की है भाई अब देखो उठागे शवार चले तो प्रेक लेने ते पहले तो साथ साफ बूलती की ब्रेक लूँ ना लू और भाई रिपट तो बिल्कुल रिपट नहीं है देखो ब्रेक में मज़ा नी पूरा प भाई क्या कर इसका भाई फंक्शन ठीक है भाई बट बंदे जो थोड़ा ना ओप मज़ा तो है भाई बिल्कुल ऐसी वी का फुल मज़ा इसमें बट मेरे इसकी ना ब्रेकिंग ठड़ क्लास इसका पिकप ठड़ क्लास मज़ा नी है और भाई बात करते हैं कि बॉड़ी रोल के बारे में है भाई बॉड़ी रोल कैसा इसका देखो भाई मैं ज्यादागी स्पीड पे तो इसके बॉड़ी रोल चेक करूँगा नहीं कम स्पीड पे करूँगा कैसा मैं पलट जाएगी मैं नॉर्मन स्पीड पर ठीक है इसका 40-50 तक तो ठीक है पॉटी रूड देखना भाई बट सिर्वे भाई पचास सो पर तो भाई रिस्किया है लाड़ी उठ जाएगी भाई टायर पचास ठीक है बट कभी इसको आप 800 पर जैसे मेन अपनी किया को क्या हो है तो भाई आरम से चलता है अच्छा है बस थोड़ पर टायर उटता है पिछले साओ की स्पीड पर कुछ नहीं होता है गाटे का मैंने पर चेक क्यों हो है बादर बाई इसका तो 55 पर हालत खराब होने लगी इसके तो मतलब बैलंस बनेगा नहीं बनेगा भाई वही वाला सीन है अपना इसको आरम से चलाओ तो बैस्ट है और वाई इसको जितना आप आरम से लाओ नहीं उत्तरा ही मज़ा में लेगा पूसको चलाने में गाड़ी को इसे बताओं भाई अधर वैसे में कैम्रा या देख लोगे धटी क्वाल्य तिके मर दिया हुआ हए धटी क्या ओडी के वाय दॉबकर किसी रीजन से नहीं दिखा पारही हो इसको श्वार को दिखा दिता हूं मैं रोकल याड तो क्यों नी चल रहा बह, वैसे ऐ हम आई कpractice ए। कर देखो इसकी 100 स्पीड चेक कर लोगा कि दूम बगती है दिए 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 दुट्राइट पकड लेती है थारा पीजिरो टॉंड्रेड और भाई अब बद्रेड प्रियांशु पबार की चलाई थी तो भाई मैंनूल में तना मज़ा निया है जितना आप्टोमेटिक में आरा है मेरे चलाने में इसे बताऊ तो ऑटोमेटिक जादा पैसा फाल तो लगता है और एवरेज के एवरेज के लिए थोड़ा चुप होना पड़ता अब आप अप्टोमेटिक लेट जोतों आप्टोमेटिक बैस्ट है मैंनूल से जादा मैं प्रिफर करों आटोमेटिक लोगाई मज़े हो जिंदके में एक जिल्द्गी है अच्छा आपको पता है गाड़ी किस बाई कि अपने मौस के लड़के की गाड़ी है जाती है तो है तो भाई इसका हमने ड्राइव में एक्स्परेंश दिया अपको कुछ ऐसा थोड़ा गौत ठीक है नॉर्मल या ट्रेविस पर उन भाई के पास सलते भाई इन से बूजते में भाई इस गाड़ी में ऐसा सीन है पता लगेगी अभी आए भी आए भी आपर नहीं आई है तो यह मैं से थोड़ा फास्ट आगया तो यह बाई अपने व्रैपालिस पाई हो है हम अपने गाड़ी में काम कराने के लिए तो मैंने सोचा वह एक्स्परेंस दे देते हैं अपना अच्छा सा तो अब भाई से बात कराते हैं आपकी थोड़ों उनको बताते भाई यह कम ह आई नहीं है अभी आपने यह थार ले तो लिए बट इसमें कुछ मज़ा लगा आपको लेने के बाद सही बताना अच्छा लेकिन हाइवे पर रोड पे भी जूल तो भाई जैसे हमने अभी हम गूमने के लिए गए तो बारासों किलोमेटर हमने इससे अभी किया से रणिं कि अपनी तो आप इससे रणिंग करते तो क्या क्या सफील होता आपको क्योंकि नहीं कर पाते क्योंकि वह 140-200 भागती है पता ही नीचलता यह तो पर ही फिर इसमें कॉंफिदेंस होने लग जाता है मेरा भी 110 पर कॉंफिदेंस लूज हो गया समय तो आपने बहुत बहुत बता है तो यह तो बढ़िया कि भए हमारे अम इतनी ऐसी गाड़े बना रहे है जो नी रूखेगी फिर भी बताओ यह पीछे डिस्क पढ़े सकते थे नहीं और यह क्या कर दिया अपने पाई में को में अच्छी लगी इसलिए में में ने अट लिए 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 नीव कर दिया वो भी भाई ऑफ रोड़िंग में है मज़ा सनो में हो गया आपका और वैसे मिट्टी उचेगड्यों में हो गया सब जिए नहीं कर सकती है और एक बात और भाई मैनोल से ज्यादा मज़ा आटोमेटिक में है ना यह बात भी मैंने बताई है यह बात भाई